हम पढ़ेंगे Investment Decision. पिछले लेक्चर में हमने ये समझा था कि फाइनेंसिंग डिसीजन क्या होता है। तो प्रीवियस लेक्चर में हमने ये सोच लिया था, समझ लिया था कि कितना पैसा बिजनेस को चाहिए और वो पैसा बिजनेस कहाँ से लेके आए, अपने पैसे यानी ऑनर फंड को लेके आए या बोरोड फंड को लेके आए। तो देखो अब बिजनेस ने क्या किया भाई, पैसा लगा दिया ना, चाहे शेयर होल्डर का लगाया हो चाहे डिबेंचर होल्डर का लगाया हो, उधार में लाया हो चाहे मालिकों का पैसा लाया हो। तो अब बिजनेस ने पैसा अरेंज कर लिया, तो बिजनेस को ये सोचना पड़ेगा कि भाई उस पैसे को कहां मैं इन्वेस्ट करूं जिससे मैं प्रॉपर कमा पाऊं। भाई अगर प्रॉपर इन्वेस्टमेंट नहीं करेंगे तो सही तरीके से नहीं कमा पाएंगे। शेयर होल्डर का पैसा वो लोग डुबा नहीं सकते, है ना, डिबेंचर होल्डर का पैसा डुबा नहीं सकते। तो Investment Decision बहुत इंपॉर्टेंट डिसीजन है, क्योंकि भैया गलती से भी गलत इन्वेस्टमेंट कर दिया ना, पैसा डूब जाएगा और ना ही दोबारा से वो इन्वेस्टमेंट हम सही कर सकेंगे। तो इसलिए इस डिसीजन को बहुत सोच समझ के लेना पड़ता है, है ना। तो यहां पर फाइनेंशियल मैनेजर क्या डिसीजन लेता है बच्चा कि प्रोजेक्ट में हमें इन्वेस्ट करना है या नहीं करना है। सपोज तीन प्रोजेक्ट का ऑप्शन आता है, वन, टू एंड थ्री, ठीक है, तीन प्रोजेक्ट का ऑप्शन आता है। तो फाइनेंशियल मैनेजर ये डिसाइड करेगा कि भैया किस प्रोजेक्ट में इन्वेस्ट करूं। तो कैसे डिसाइड करता है इसी के बारे में हम बात करेंगे। तो सबसे पहले बेटा फाइनेंशियल मैनेजर ये सोचता होगा कि चेक करता हूं भाई किस प्रोजेक्ट में कितना पैसा लग रहा है। तो कितना पैसा लग रहा है मतलब उसको बोलते हैं हम आउटफ्लो। वो चेक करता है कि किस प्रोजेक्ट में कितना पैसा बिजनेस में से जाएगा, तो वो आउटफ्लो चेक करता है, ठीक है। और फिर साथ में वो चेक करता है इनफ्लो कि भैया वो प्रोजेक्ट से अपन को कमाई कितनी आएगी। जैसे अगर मैं बात करूं कोई प्रोजेक्ट है, किसी में पचास लाख रुपया लगेगा, तो भाई अगर मेरे को वापसी भी पचास लाख ही आएगा तो तुम खुद सोचो तुम प्रोजेक्ट में पैसा लगाओगे क्या? नहीं सर, पचास लाख लगा रहा हूं, पचास लाख आ रहा है, तो हम क्यों लगाएंगे प्रोजेक्ट में पैसा? तो अगर पचास लाख से ज्यादा आ रहा होगा, सत्तर लाख आ रहा होगा, अस्सी लाख आ रहा होगा, जब भी तुम प्रोजेक्ट में पैसा निवेश करेंगे ना। तो यहां पर Investment Decision में यही फैसला लेता है एक फाइनेंशियल मैनेजर कि whether to invest in a project और नॉट। अब ये कैसे फैसला लेगा? वो चेक करता है कि प्रोजेक्ट से एक्सपेक्टेड इनफ्लो, भैया एग्जैक्ट तो आप नहीं बता सकते ना प्रोजेक्ट से कितना आएगा, तो एक्सपेक्टेड इनफ्लो कितना होगा, प्रोजेक्ट से कितना पैसा आएगा और कितना पैसा जाएगा, वो चेक करता है। अगर उसको लगता है हाँ भाई इनफ्लो बढ़िया आ रहा है आउटफ्लो के मुकाबले में, तब तो वो निवेश करने के बारे में सोचेगा। अच्छा सर, क्या केवल यही सोचता है? नहीं बच्चा, वो साथ ही साथ ये भी देखेगा कि जो मेरा इनफ्लो आएगा वो कितने टाइम के बाद आना चालू हो जाएगा। जैसे फॉर एग्जांपल।
अगर मैं दिल्ली टू मुंबई का सपोज करो रोड कंस्ट्रक्शन का काम ले लिया, अब तुमको पता है रोड कंस्ट्रक्शन होने में या ब्रिज बनाने का काम ले लिया कोई, तो उसमें बनने में टाइम लगेगा, मान लेते हैं तीन साल चार साल। तो क्या इस तीन साल के लिए तुम्हारे पास कंपनी इतना फंड है कि तुम खर्चा निकाल पाओ तीन साल तक? क्योंकि तीन साल तक वर्कर्स काम करेंगे, मटेरियल्स आएगा, बहुत सारे खर्चे लगेंगे, तो तीन साल तक तुम बर्दाश्त कर सकते हो? क्योंकि तीन साल तक तो भैया तुम्हारे पास कोई कमाई नहीं आने वाली, तीन साल तक तुम्हारे पास खर्चा ही खर्चा है। तो तुम्हारी अगर इतनी कैपेसिटी है कि तीन साल तक तुम उस खर्चे को बियर कर सकते हो, जब भी तुम प्रोजेक्ट में इन्वेस्ट करोगे, है ना। तो अब तुमको ये बात ध्यान में आ जाना चाहिए, कोई भी तुमसे पूछेगा आज के बाद Investment Decision क्या है, तो तुम साफ बोल दोगे भैया शेयर होल्डर डिबेंचर होल्डर का पैसा आया है तो उस पैसे को सही जगह इन्वेस्ट करना है, तो उसके बारे में फाइनेंशियल मैनेजर को डिसीजन लेना पड़ेगा कि प्रोजेक्ट में पैसा इन्वेस्ट करना है या नहीं करना है। इसके लिए प्रोजेक्ट मैनेजर क्या देखेगा, वो देखेगा कि भैया जिस प्रोजेक्ट में मैं पैसा निवेश कर रहा हूँ, इन्वेस्ट कर रहा हूँ, उस प्रोजेक्ट से पैसा कितना आएगा, इनफ्लो कितना होगा, और उसको कंपैरिजन करेगा कि प्रोजेक्ट में पैसा कितना जाएगा, ठीक है। और क्या देखेगा, और देखेगा कि जो इनफ्लो आने वाला है प्रोजेक्ट से वो कितने टाइम के बाद इनफ्लो आने वाला है, ठीक है। तो इस चीज को वो चेक करेगा। अब Investment Decision बेटा जी चाहे तो लंबे समय के लिए भी हो सकता है, छोटे समय के लिए भी हो सकता है, लॉन्ग टर्म या शॉर्ट टर्म हो सकता है। और मैंने तुमको बता दिया कि ये डिसीजन बहुत ही क्रूशियल डिसीजन होता है बेटा, फाइनेंशियल मैनेजर को इसको बहुत ध्यान से लेना पड़ेगा इस डिसीजन को, नहीं तो बिजनेस के प्रॉफिट को इंपैक्ट करेगा। सीधी सी बात है भैया, है ना, अगर तरीके से नहीं लिया तो प्रॉफिट को इंपैक्ट करेगा ही करेगा। और एक बार डिसीजन ले लिया बाबू तो उसको वापसी आप रिवर्स नहीं कर सकते हो, है ना, पूरा बिजनेस को इंपैक्ट डाल देगा। इसलिए बहुत सोच समझ के इस डिसीजन का अपन को लेना पड़ता है कि कहाँ प्रोजेक्ट में इन्वेस्ट करना है या नहीं करना है, राइट। तो अब देखो इसमें बताया गया है टू टाइप्स के हमारे Investment Decision है। एक है बेटा लॉन्ग टर्म Investment Decision, जिसको अपन कैपिटल बजटिंग डिसीजन भी कहते हैं, या फिक्स्ड एसेट डिसीजन भी कहते हैं, या मैनेजमेंट ऑफ फिक्स्ड कैपिटल भी कहते हैं। ये जो अनदर नेम है बहुत ध्यान रखना, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से भी बहुत इंपॉर्टेंट आपके लिए, कि लॉन्ग टर्म Investment Decision को capital budgeting decision, fixed asset decision और मैनेजमेंट ऑफ फिक्स्ड कैपिटल कहते हैं। तो अब देखो लॉन्ग टर्म Investment Decision मतलब आप पैसे को लंबे समय के लिए कहीं लगाने वाले हो। तो भाई लंबे समय के लिए हम पैसे को कहाँ लगाएंगे? चाहे तो हम बिजनेस के लिए कोई नया एसेट्स खरीद सकते हैं, है ना, कोई नया ब्रांच अपने बिजनेस का चालू कर रहे हैं, है ना, या मैं एक प्रोडक्ट पे काम करता था बेटा, अब क्या करने लग गया, मल्टीपल प्रोडक्ट्स पे डील करने लग गया। अभी तक मैं सिर्फ टीवी पे डील करता था, अब मैं फ्रिज पे भी काम करूंगा, एसी पे भी काम करूंगा। तो यानी अपने बिजनेस पे डाइवर्सिफिकेशन ला रहा हूं मैं, है ना। डाइवर्सिफिकेशन नए प्रोडक्ट लाइन में भी हो सकता है बेटा, एग्जिस्टिंग प्रोडक्ट लाइन में भी हो सकता है। एग्जिस्टिंग प्रोडक्ट लाइन में क्या हो सकता है, जैसे मैं क्लोथ्स का बिजनेस कर रहा था तो क्लोथ्स में क्या था बेटा, केवल और केवल पहले बड़े लोगों के लिए हम डील करते थे, अब छोटे बच्चों का भी डील करने लग गए, है ना। तो एग्जिस्टिंग प्रोडक्ट लाइन में भी अपन ने क्या कर दिया, डाइवर्सिफिकेशन कर दिया, राइट।
तो लॉन्ग टर्म Investment Decision आप समझ गए, यानी लंबे समय के लिए आप पैसा लगाने वाले हो, किसी भी नए ब्रांच खोलने के लिए लगा सकते हो, प्रोडक्ट्स को मोर प्रोडक्ट्स पे आप डील करना चालू कर दोगे, एग्जिस्टिंग प्रोडक्ट लाइन में मोर कैटेगरी में आप डील करना चालू कर दोगे, है ना। तो चाहे वो लॉन्ग टर्म Investment Decision हो चाहे शॉर्ट टर्म Investment Decision हो बेटा, उसको बहुत तरीके से बहुत सोच समझ के आपको लेना पड़ेगा, अदरवाइज वो बिजनेस की प्रॉफिटेबिलिटी को इंपैक्ट करता है। एक चीज बहुत इंपॉर्टेंट है यहाँ जानने की कि जो लॉन्ग टर्म Investment Decision है बेटा, अगर तुम इस प्रोजेक्ट में पैसा लगाना जा रहे हो, तो मैंने तुमको प्रीवियस लेक्चर में एक बात बताया था कि भैया अपन लॉन्ग टर्म सोर्स की ही बात क्यों कर रहे हैं वहां पर पैसे लाने की, जो फाइनेंसिंग डिसीजन में बात कर रहे हैं वो इससे लिंक्ड करता हूं मैं कि देखो अगर तुम लॉन्ग टर्म Investment Decision करने जा रहे हो, बिजनेस में लंबे समय के लिए पैसा लगाने जा रहे हो, तो उसका पैसा ना बेटा लॉन्ग टर्म सोर्स से ही लाना, शॉर्ट टर्म सोर्स से मत लेके आना। क्योंकि देखो आप लॉन्ग टर्म में क्या कर रहे हो, सपोज करो आप न्यू ब्रांच खोल रहे हो या कोई हैवी मशीनरीज वगैरह अपने बिजनेस के लिए खरीद रहे हो, तो बेटा ये सस्ता तो आता नहीं होगा, है ना। मान लो मैं ब्रांच खोलता हूँ और नए ब्रांच को खोलने में सारे एसेट्स वगैरह सब सेटअप लगाने में, पूरा बिल्डिंग बिल्डिंग बनवा कर तैयार करने में मेरे 100 करोड़ रुपए खर्च हो गए, है ना। अच्छी कंपनी खोल रहा हूँ, तो अब तुम सोचो क्या 100 करोड़ रुपए तुम एक साल से रिकवर करके चुका भी दोगे, 1 ईयर में पे भी कर दोगे? नहीं सर, पॉसिबल नहीं है बिजनेस के लिए, बहुत समस्या आ जाती है। तो इसलिए इसका पैसा कहां से आना चाहिए, लंबे टाइम के लिए आना चाहिए। तो फाइनेंसिंग डिसीजन में मैंने यही बताया था कि जो तुम पैसा लेकर आ रहे हो तुम वहां लॉन्ग टर्म के बारे में सोच रहे हो कि लॉन्ग टर्म से पैसा लाने के बारे में सोच रहे थे ना। तो इसलिए कहा था मैंने कि Investment Decision में जो पैसा लगेगा, लॉन्ग टर्म Investment Decision में जो पैसा लगेगा वो कहां से लगेगा, लॉन्ग टर्म फंड से ही लगेगा, चाहे वो डेप्ट से लेकर आ रहे हो यानी बोरोड फंड ला रहे हो, चाहे इक्विटी यानी ओनर फंड लेके आ रहे हो। तो ये बात आप ध्यान रखेंगे, क्यों मैंने कहा है कि लॉन्ग टर्म ही लगेगा या शॉर्ट टर्म क्यों नहीं लगेगा, राइट। तो हमने समझ लिया कि लॉन्ग टर्म Investment Decision क्या है। अब हम देखते हैं शॉर्ट टर्म Investment Decision क्या है। मतलब अपन पैसा एक साल के अंदर अंदर के लिए इन्वेस्ट कर रहे हैं, एक साल टाइम पीरियड के लिए इन्वेस्ट कर रहे हैं पैसा, है ना। जैसे आपने एसेट्स के बारे में सीखा होगा बेटा, current assets, non current assets, तो यहां पर मैं उसी के बारे में बात कर रहा हूं जो तुम्हारा करंट एसेट्स है, है ना। तो करंट एसेट्स के बारे में ही बात कर रहा हूं। मुझे यहां पर शॉर्ट टर्म Investment Decision में हमें यही देखना है कि मेरे को अपना लेवल ऑफ करंट एसेट्स कितना रखना है। बहुत जरूरी है बेटा, क्योंकि करंट एसेट्स क्या है, जैसे फॉर एग्जांपल अगर मैं बात करूं तुम्हारा स्टॉक, तुम्हारा डेटर्स, है ना, तो मुझे अपने डेटर्स कितने रखने हैं, मुझे अपने स्टॉक कितने रखने हैं, उसमें कितना पैसा इन्वेस्ट करके रखना है, फंसा के रखना है, इसी के बारे में तुमको यहां पर सोचने का, है ना।
तो क्यों सर ऐसा क्यों सोचते हैं? क्योंकि इसका डिसीजन भी लेना बहुत इंपॉर्टेंट है बच्चा। अगर आपने ज्यादा डेटर उधार ज्यादा दे दिए तो ज्यादा डेटर बन जाएंगे, और ज्यादा डेटर बन गए तो बेटा बैड डेप्ट होने के चांसेस हैं। यस सर, इसलिए इस डिसीजन को लेना बहुत जरूरी है तरीके से। अगर आपने स्टॉक भी ज्यादा खरीद लिया तो स्टॉक क्या हो सकता है बेटा, आउटडेटेड हो सकता है, खराब होने के चांसेस है, प्राइस में फ्लक्चुएशंस होने के चांसेस है, है ना। तो इसलिए इस डिसीजन को भी बहुत तरीके से आपको लेना पड़ेगा। तो शॉर्ट टर्म Investment Decision याद रखना, उसको वर्किंग कैपिटल डिसीजन के नाम से भी हम जानेंगे, है ना। और इसमें अपन क्या डिसीजन लेते हैं कि भैया हमारा करंट एसेट्स कितना मेंटेन करना है ऑर्गेनाइजेशन के अंदर। कैश के बारे में भी सोचते हैं बेटा, बिना बात का ऑर्गेनाइजेशन में कैश भी नहीं पड़ा होना चाहिए, क्योंकि देखो बिना बात का कैश अगर पड़ा होगा, कैश भी आपका करंट एसेट्स है, बिना बात का अगर कैश पड़ा होगा तो बेटा वो पैसा अपनी जेब का नहीं है, आपने चाहे ओनर फंड से उधार लिया है, ओनर फंड से पैसा लेके आया, चाहे बोरोड फंड से पैसा लेके आए, है ना। तो ओनर फंड का भी पैसा है, अगर बिना बात का पड़ा है तो बिना बात का आप उनको डिविडेंड दे रहे होगे, आपको काम नहीं आ रहा, आप बिना बात का पैसा लेके कोई बैठ जाओगे। अगर आपने बोरोड फंड भी ले रखा है, बिना बात का उनको ब्याज दे रखे होगे, दे रहे होगे, तो इस डिसीजन को बहुत सोच समझ के लेना पड़ेगा। कैश भी फालतू नहीं होना चाहिए, जितनी रिक्वायर्ड है उतना पड़ा हो। अगर फालतू है भैया कहीं इन्वेस्ट कर ले, इन्वेंट्री भी आपका सोच समझ के रखना कितने की जरूरत है, डेटर्स भी कितना पैसा फंसाना है, इसको भी सोच के रखने की जरूरत है, राइट। तो ये शॉर्ट टर्म Investment Decision होता है। तो यहाँ जो अपन वर्किंग कैपिटल डिसीजन की बात कर रहे हैं, तो मैं आपको छोटा सा एक बात समझाना चाहूंगा कि वर्किंग कैपिटल क्या होता है बेटा। आपको पता होगा कि working capital refers to the management of day to day expenses, जो हमारे रोज के खर्चे होते हैं ना मैनेज करना, उसको बोलते हैं अपन वर्किंग कैपिटल। जैसे देखते होगे बेटा एक चाय वाला है तो उसको रोज क्या चाहिए अपने बिजनेस के खर्चे के लिए, चाय पत्ती लाता है, दूध लाता है, है ना। तो ये वर्किंग कैपिटल ही है, रोज उसको अपने धंधे को चलाने के लिए चाहिए। तो दो तरह का वर्किंग कैपिटल होता है बेटा, एक होता है तुम्हारा नेट वर्किंग कैपिटल और एक होता है तुम्हारा ग्रॉस वर्किंग कैपिटल। तो याद रखना जो तुम्हारा ग्रॉस वर्किंग कैपिटल है वो इक्वल टू करंट एसेट्स होता है, ठीक है, और जो तुम्हारा नेट वर्किंग कैपिटल है वो current assets minus current liability होता है। अब मैं ये एग्जांपल क्यों लिया, मैं तुमको यहाँ पे समझाना चाहता हूं एक बात कि सपोज करो तुम्हारा बिजनेस है ए का, ए का कोई बिजनेस है, अब उस ए को कोई ऑर्डर आ गया, ठीक है, ए को कोई ऑर्डर आ गया, अब उस ऑर्डर को सपोज ए का काम था फर्नीचर का, अब उसको फर्नीचर बनाना था, अब उसको ए को फर्नीचर बनाना था बेटा, तो फर्नीचर बनाने के लिए उसको फेविकॉल, वुड, है ना, कीले, ये सारी चीजें चाहिए कि नहीं चाहिए? यही तो वर्किंग कैपिटल था जो डे टू डे एक्सपेंसेस उसको मैनेज करने थे। तो अब इन फर्नीचर को बनाने के लिए जो उसको पैसे की जरूरत, जो एसेट्स लेके आता, वो वुड वगैरह लेके आता अपना, है ना, स्टॉक्स वगैरह जो लेके आता, तो उसको क्या चाहिए था बेटा, मान लेते हैं पचास हजार रुपया चाहिए था माल को बनाने के लिए, राइट।
तो अगर ये पूरा का पूरा पैसा उसको खुद लगाना पड़ेगा तो करंट एसेट इक्वल टू, यानी ये स्टॉक है पचास हजार का तुम्हारा, क्योंकि जो वुड लेके आएगा पूरा का पूरा स्टॉक है, तो ये पूरा का पूरा अगर खुद लगाना पड़ेगा तो ये तुम्हारा क्या बन जाएगा, ग्रॉस वर्किंग कैपिटल। लेकिन अगर मान लेते हैं पचास हजार रुपए उसको चाहिए और वो बाजार में जाकर तीस हजार रुपए का उसको वुड उधार में मिल जाता है, तो उसको जेब से कितना लगाना पड़ेगा, बीस हजार रुपए का वुड का जेब से लगाना पड़ेगा। तो ये क्या है बेटा, नेट वर्किंग कैपिटल, राइट। तो हमने बिल्कुल अच्छी तरह से समझ लिया कि हमारा InvestmentDecision क्या होता है, है ना। और दो तरह के InvestmentDecision है, लॉन्ग टर्म InvestmentDecision और शॉर्ट टर्म InvestmentDecision. इसको बहुत अच्छी तरह आपको पढ़ लेना है। Thank you.